दोस्तों जब भी आप कोई अप्लिकेशन इंस्टॉल करते हैं तो ऐसी प्रोब्लम आपके सामने भी जरूर आई होंगी और आती होंगी तो दोस्तों इस वीडियो में आपको बताऊंगा ऐसी प्रोब्लम को आप कैसे दूर करोगे कैसे सही करोगे और कैसे बिना रहा है शेकिन चल रही है ओके और केंसल दो बटन आ रहा है तो यहां पर मैं करूंगा तो कुछ नहीं होगा दोस्तों आप देख सकते हो यहां पर कैंसल कर दूंगा बेग चला जाओंगा अब दोस्तों मैं जो जो करता हूं वह इस वीडियो के अंदर आप कर लेना यहां पर दोस्तों सेटिंग ओपन कर लेनी है इस प्रोब्लम का सोलुसन बताऊंगा यहां पर नीचे सलाइड करना दोस्तों आपको यहां पर एपस दिख रहा है आपको एपस पर क्लिक कर लेना दोस्तों एपस पर क्लिक करने बाद यहां पर मेनेज एप दिख रहा है आपक में आपको कॉनर में तोड दिकता यहां पेडिफेल्टए प्रिक कर लेना दोस्तों आपको डी फेल्ट्रेट पर क्लिक करने बाद यां पर पर चले जाना है दोस्तों धोस्तों यहां पर लिग चले जाना अब में आपको देख सकते हैं अब दोस्तों इसको मैं यहां यहां पर में क्रोम निहारा रहा है ब自己 something मैं अब यहां पर मैं Chrome करके दिखा देता हूँ और यहां पर मैं ठीडोट पर क्लिक करके डाउनलोड में जाओंगा दोस्तों डाउनलोड में जाने के बाद इसको मैं यहां पर फिर से सेटिंग पर क्लिक करके इंस्टॉल करने की कोशिश करूँगा आप देख सकते हो फिर से यह जो सेकेंड चल रही है दोस्तों यह चलने दो आप देखोगे किस तरीके से हमारी प्रॉब्लम दूर हो जाएगी दोस्तों तो यहां पे मैं ओके करूंगा उपर यह जो क्लिक है इस पर क्लिक करके ओके कर दूगा अभी दोस्तों बैग जाके तेसे यूटूब नहीं चल रहा है स्मार्ट टिवी के अंदर या कोई और शोप्टवेर नहीं चल रहा है एप्टर टीवी नहीं चल रहा है यह फिर कोई और शेटिंग है अपडेट करना है LCD को तो वो सब है धन्यवाद दोस्तों तो लाइक और शेट ठोक दिजिए पांचेजार लोड़े दिख जाना चाहिए यह चार हजार के मैं आपके नहीं खड़ा हूं पुरा साल मेहनत करता हूं आपके लिए बेटा ऐसा नहीं चलेंगा ऐसा नहीं चलेंगा लाइक ठोकी आपके लाइक खोकी